Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 29 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे 14 करंट अफेयर्स क्वेश्चंस। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछेगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको हर एग्जाम से रिलेटेड पीडीएफ फाइल और डेली करंट अफेयर्स से रिलेटेड पीडीएफ फाइल मिलती है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और वहाँ पे करंट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ताकि आपको डेली मॉर्निंग में 5 बजे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर किया करिए दोस्तों, मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। तो प्लीज़ फटाफट इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने मित्रों के साथ, अब उनकी मदद और हेल्प करने के लिए। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देखिएगा। बीएसएफ के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रजनीकांत मिश्रा को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके आगामी हर एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। आपको बता दें सरकार ने रजनीकांत मिश्रा को सीमा सुरक्षा बल, बीएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, यानी हिंदी में इसके नाम से ही पता है सीमा सुरक्षा बल, ठीक है, सीमा सुरक्षा बल, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जो नए महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं रजनीकांत मिश्रा। आपको बता दें कि ये उन्नीस सौ चौरासी बैच के यूपी कैडर के भारतीय पुलिस सेवा यानी I F, I P S, Indian police service की सेवा के अधिकारी हैं, ठीक है। और आपको बता दें वर्तमान में रजनीकांत मिश्रा सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी में प्रमुख थे और वह 31 अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक बीएसएफ का नेतृत्व करेंगे। अब यहाँ पे बीएसएफ के बारे में बात कर रहा हूँ तो बीएसएफ से रिलेटेड अक्सर हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। बीएसएफ का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो बीएसएफ फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीमा सुरक्षा बल। इसकी स्थापना कब हुई थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। कब हुई थी? 1965 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में, मुख्यालय दिल्ली में है। इसका बता दें कि इसका प्रमुख कार्य है जो शत्रु सेना की घुसपैठ तथा सीमा उल्लंघन से अपने देश की सीमा को सुरक्षित बनाना है, ठीक है। बीएसएफ का कार्य है, तो ये आपको याद रखना है। तो बीएसएफ के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? रजनीकांत मिश्रा जी को। वहीं बात करें अगर जी डी जी की, जो जी सतीश रेड्डी जी अभी हाल ही में इनको नियुक्त किया गया है डीआरडीओ, ठीक है। डीआरडीओ का नया प्रमुख इनको चेयरमैन नियुक्त किया गया, defence research development organisation, DRDO को नया अभी हाल ही में इनको नियुक्त किया गया जी सतीश रेड्डी को। अगर बात करें यहाँ पे दोस्तों एन के सिंह की, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के ये अध्यक्ष हैं, ठीक है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। क्वेश्चन नहीं पूछा है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, एन के सिंह। वहीं बात करें अगर विजय शेखर शर्मा, विजय कुमार शर्मा की, तो विजय कुमार शर्मा जी हैं, ये एल आई सी के वर्तमान में चेयरमैन हैं, ठीक है। Life insurance corporation L I C, L I C के वर्तमान चेयरमैन कौन है? विजय कुमार शर्मा, ठीक है। तो बीएसएफ के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रजनीकांत मिश्रा जी, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 100% पूछा जाने वाला ही है।
और अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें एसएसबी की सशस्त्र सीमा बल की, तो दोस्तों सशस्त्र सीमा बल के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह दिसंबर 2003 में। कब? पंद्रह दिसंबर 2003 में सशस्त्र सीमा बल की स्थापना हुई थी एसएसबी की। और आपको बता दी कि पहले तक इसका नाम स्पेशल सर्विस ब्यूरो था, इसका गठन उन्नीस सौ तिरसठ में किया गया था, ठीक है। इसका गठन का जो मुख्य उद्देश्य था उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के बाद सीमावर्ती क्षेत्रों के लोगों में विश्वास पैदा करना और देशभक्ति की भावना को विकास करना था, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। यहाँ पे थोड़ा सा एनसीसी के बारे में जान लेते हैं। बीएसएफ वगैरह की बात हो रही थी, एनसीसी रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले इसका full form national cadet corps, NCC, national cadet corps, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और एनसीसी की स्थापना हुई थी 1948 में, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये एनसीसी क्या है आपको बता दें कि की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य जो है भारत की रक्षा के प्रति युवकों तथा युवतियों को जागरूक करना तथा उन्हें अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार रखना है। इसका आदर्श वाक्य है एकता और अनुशासन, ठीक है। तो आपको एनसीसी के बारे में भी जानकारी मिल गई होगी, ये सब आप नोट करते चलिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2018 में भारत कौन से स्थान पर है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडेक्स रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2018 में भारत स्थान 96 छियानवे स्थान पर है। आपको बता दें सेंटर फॉर सिविल सोसाइटी द्वारा जारी वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ बासठ देशों में भारत का स्थान 96 है। टोटल 162 कंट्रीज इसमें थी, इसमें भारत का स्थान क्या है 96। आपको बता दें पिछले वर्ष की रिपोर्ट में भारत सूचकांक में अंठानवे स्थान पर था, ठीक है, नाइन्टी एट्थ पोजीशन पर था, लेकिन इस साल सुधार हुआ है। तो हांगकांग और सिंगापुर क्रम से पहले और दूसरे स्थान पर सूचकांक में सबसे ऊपर है। हांगकांग इसमें फर्स्ट नंबर पर है, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर कौन है? हांगकांग। सेकंड नंबर पर सिंगापुर। तो ये भी आपको याद रखना फर्स्ट और सेकंड, और इसमें इंडिया की पोजीशन भी याद रखिए 96 है, ठीक है। 2018 की रिपोर्ट 2016 के डेटा पर आधारित है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वहीं बात करें 130, तो अभी हाल ही में जो तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी मानव विकास सूचकांक भी जारी किया गया था। तो ये भी पूछा जाएगा आपसे, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2018 में भारत कौन से स्थान पर था? 130वें स्थान पर था। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पक्का पूछा जाने वाला है आगामी एग्जाम्स में, इसलिए आपको याद रखना है। मानव विकास सूचकांक में 130वें पोजीशन पर था, जबकि आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक अभी जारी उसमें 96 स्थान पर, ठीक है। ये दोनों फैक्ट आपको याद रखने हैं। इसके अलावा दोस्तों यदि आपका रेलवे Group D का एग्जाम होने वाला है तो आपके लिए revision notes L book publisher द्वारा तैयार किए गए हैं, काफ़ी कम टाइम में अच्छा मटेरियल। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, मात्र थर्टी रुपये बुक आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और यदि वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें दोस्तों। आज टारगेट रखते हैं दस हज़ार लाइक्स का, तो प्लीज़ लाइक करके हौसला जरूर बढ़ाया करें। यदि आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी फायदा होता हो हमारे चैनल से तो लाइक जरूर कर दें, प्लीज़ शेयर जरूर किया करिए, जल्दी से शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में आयोजित की गई जी फोर बैठक में भारत की ओर से किसने भाग लिया था?
दोस्तों, हाल ही में आयोजित की गई जी फोर बैठक में भारत की ओर से किसने पार्टिसिपेट किया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, सुषमा स्वराज जी। ठीक है, देखिए आपको बता दें भारतीय विदेश मंत्री जो सुषमा स्वराज जी ने, सुषमा स्वराज की मेजबानी में जी फोर की बैठक में सुधार प्रक्रिया में समीक्षा की गई है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। हाल ही में आयोजित की गई जी फोर बैठक में भारत की ओर से किसने भाग लिया? भारत के विदेश मंत्री सुषमा स्वराज। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, दिल्ली से बाहर किस स्थान पर कमांडर कॉन्फ्रेंस आयोजित की हो रही है जिसे एशिया का सबसे बड़ा एयरबेस माना जाता है? करेक्ट आंसर होगा इसका जोधपुर, यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा जोधपुर। आपको बता दें दिल्ली से बाहर पहली बार जोधपुर में कमांडर कांग्रेस कमांडर कॉन्फ्रेंस आयोजित हो रही है। जोधपुर को एशिया का सबसे बड़ा एयरबेस भी माना जाता है। ठीक है, और यहाँ पे जोधपुर कहाँ आता है? राजस्थान राज्य में आता है जो जोधपुर, और राजस्थान की राजधानी है जयपुर, जिसे गुलाबी नगर पिंक सिटी भी कहा जाता है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के जो वर्तमान सीएम की बात करें मुख्यमंत्री की, तो वह वसुंधरा राजे जी। ठीक है, वसुंधरा राजे वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। और गवर्नर की बात करें तो वह कल्याण सिंह, वर्तमान राज्यपाल कौन है राजस्थान के, वो है कल्याण सिंह। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ईजी है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य भारत का, एरिया वाइज बात करें तो भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? वो है राजस्थान। और जनसंख्या की के हिसाब से बात करें, जनसंख्या की दृष्टि से यूपी सबसे बड़ा राज्य है। तो ये अच्छा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। और राजस्थान का एक लोक नृत्य जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, राजस्थान का लोक नृत्य घूमर, ठीक, घूमर लोक नृत्य ये राजस्थान का लोक नृत्य है। और बात करें राजस्थान के वर्तमान विधानसभा सीटें कितनी है तो यहाँ पे 200 सीट विधानसभा की। और बात करें लोकसभा की सीट कितनी है तो लोकसभा की सीट है यहाँ पे 25 सीटें टोटल, और राज्यसभा की सीट है 10। ठीक है, विधानसभा की 200, लोकसभा की 25 और राज्यसभा की 10 सीटें। ये फैक्ट आपको राजस्थान से रिलेटेड पूछा जा, जाएगा, याद रखना है। ठीक है, तो दिल्ली से बाहर के स्थान पर कमांडर कॉन्फ्रेंस आयोजित हो रही है, जिसे एशिया का सबसे बड़ा एयरबेस भी माना जाता है, जोधपुर में आयोजित हो रही है। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए। Online Study Point अपने फेसबुक एप्लीकेशन से सर्च करिएगा, वहाँ पे आपको मैं Daily current affairs और बहुत सारे हैंड रिटन नोट शेयर करता हूँ। फटाफट लाइक कर लीजिए। उसके अलावा मैं करेन्ट अफेयर्स की एक विशेष नोट शेयर करने वाला हूँ अपने फेसबुक पेज पर, फटाफट लाइक करिए। लिंक भी आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कारों में निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस शहर को, किस एयरपोर्ट को सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी इंदौर को। ठीक है, आपको बता दें कि इंदौर का जो देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा है और अहमदाबाद के जो सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2016-17 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कारों में निम्नलिखित में से किस शहर के एयरपोर्ट को बेस्ट एयरपोर्ट का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? इंदौर का जो एयरपोर्ट है उनका, उसका नाम है देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट इंटरनेशनल होल, होलकर एयरपोर्ट। इसके अलावा जो अहमदाबाद का एयरपोर्ट है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट को राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार 2016-17 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। उसके अलावा अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में मंजूर की गई नई दूरसंचार नीति के तहत हर एक ग्राम पंचायत को एक जीबीपीएस की ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 2020 तक। आपको बता दें नई दूरसंचार नीति के तहत वर्ष 2020 तक देश के हर एक नागरिक को 50 एमबीपीएस की स्पीड तथा हर एक 50 एमबीपीएस की तथा हर एक ग्राम पंचायत को एक जीबीपीएस का ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ठीक है, ये भी फैक्ट याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सातवां है, सबरीमाला मंदिर किस राज्य में है जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में फैसला सुनाते हुए कहा है कि यहाँ महिलाओं को प्रवेश करने का अधिकार है। सबरीमाला जो टेम्पल है दोस्तों वो स्थित है केरला में। ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने महत्वपूर्ण फैसले में केरल का जो सबरीमाला टेम्पल है महिलाओं की एंट्री को रोक हटा दिया। महिलाओं की एंट्री अब यहाँ पे महिलाएं जा सकती हैं, अलाउ कर दिया गया है। तो ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित, क्योंकि यह अक्सर विवादों में रहता है। तो ये केरला में स्थित है। ठीक है, ये फैक्ट आपको याद रखना है। और केरला की बात करें तो केरला की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम है केरला की राजधानी। और केरला के जो वर्तमान सीएम है वो है पिनराई विजयन और गवर्नर है पी सतशिवम। केरला से रिलेटेड एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा था, मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है, लोक नृत्य? तो मोहिनीअट्टम है केरला का ही। ठीक है, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट था, हाल ही में किस नेता ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी राकपा और लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है? करेक्ट आंसर इसका तारिक अनवर। ठीक है, तारिक अनवर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा देने के उपरांत तारिक अनवर ने लड़ाकू विमान राफेल के सौदे में हुई कथित गड़बड़ी की संयुक्त संसदीय समिति से जांच कराने की मांग की है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो मैंने कल भी बताया था रिवीजन के लिए, विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। ठीक है, विश्व पर्यटन दिवस प्रतिवर्ष सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है और समारोह संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा 1980 में शुरू किया गया था, ठीक है, 1980 में। तो ये करेक्ट आंसर है सत्ताईस सितंबर। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने कितने गैर आवश्यक उपभोक्ता वस्तुओं के आयात में कमी करने हेतु आयात शुल्क में वृद्धि की है? इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी उन्नीस। आपको बता दें केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने उन्नीस गैर आवश्यक उपभोक्ता वस्तुओं के आयात में कमी करने हेतु आयात शुल्क में वृद्धि की है और इस निर्णय के रुपये के अवमूल्यन को रोकने के लिए किया गया है। ठीक है, लिया गया है। वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री कौन है? अरुण जेटली जी हैं, आप सबको पता है अरुण जेटली। ठीक है, और वर्तमान में भारत के वित्त सचिव कौन है? फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है? हसमुख अधिया है। ठीक है, ये भी आपको फैक्ट याद रखना है। हसमुख अधिया मैंने आपको बता चुका पंद्रह वित्त आयोग का अध्यक्ष है एन के सिंह। तो ये फैक्ट आपको याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने हाल ही में रक्षा क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सहमति प्रकट की है?
करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मोरक्को। भारत और मोरक्को ने रक्षा क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सहमति प्रकट की है और इस संबंध में मोरक्को के रक्षा मंत्री जो हैं अब्देल फित लौदई और भारतीय रक्षा मंत्री के बीच नई दिल्ली में बैठक के बाद यह निर्णय लिया गया है। ठीक है तो भारत और किस देश ने हाल ही में रक्षा क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सहमति प्रकट की तो मोरक्को के बीच। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, भारतीय सेना द्वारा एलओसी पर आतंकी कैंपों पर सर्जिकल स्ट्राइक के कितने साल पूरा होने पर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जोधपुर राजस्थान में तीन दिवसीय पराक्रम पर्व की शुरुआत की है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन डी दो साल। ठीक है, देखिए भारतीय सेना के एलओसी पर आतंकी कैंपों पर सर्जिकल स्ट्राइक के दो साल पूरा होने पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने जोधपुर राजस्थान में तीन दिवसीय पराक्रम पर्व की शुरुआत की है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, armed conflict location and event data project के आंकड़ों के अनुसार यमन में जून 2018 से अब तक आम नागरिकों की मौत की संख्या में कितने परसेंट की बढ़ोतरी हुई है? इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए 164 परसेंट। आपको बता दें armed conflict location and event data project के आंकड़ों के अनुसार यमन में जून 2018 से अब तक आम नागरिकों की मौत की संख्या में 164 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। लास्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पहली बार इसराइल और किस देश के बीच संघर्ष सुलझाने के लिए दो देश सिद्धांत का समर्थन किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी फिलिस्तीन। आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो डोनाल्ड ट्रंप ने पहली बार इसराइल और फिलिस्तीन के बीच संघर्ष सुलझाने के लिए दो देश सिद्धांत पर का समर्थन किया है। बात करें अमेरिका की तो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। डीसी का फुल फॉर्म क्या होता है वाशिंगटन में? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का answer. Barclays Hurun India rich list दो अठारह में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन है? करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी मुकेश अंबानी। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन क्या है। भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ साथ किस देश के राष्ट्र प्रमुख को संयुक्त रूप से चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन दे रखे, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे और साथ ही साथ पूरे डिटेल में लिखेंगे। आप लोग एक लाइन में लिख के फुर्सत हो जाते हैं, पूरी डिटेल में क्यों नहीं लिखते? जैसे मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताता हूँ डेली की डेली, तो फिर मेरे बताने का सेंस मतलब क्या रह जाएगा दोस्तों। इसलिए आप डिटेल में लिखें और जितनी ज़्यादा आप फैक्ट लिखेंगे, जितने ज़्यादा डाटा लिखेंगे उतने अच्छा रहेगा आपके एग्जाम के लिए, इसलिए डिटेल में ज़रूर लिखा करें। ठीक है, उसके साथ साथ आप मेरे Instagram पर जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पर मैं डेली क्विज पोस्ट करता हूँ। उसके अलावा वहाँ पे भी कुछ नोट्स मैं पोस्ट करता रहता हूँ। Online Study Point के नाम से Instagram की आईडी है, अपने Instagram सर्च करके फॉलो जरूर कर लीजिए। साथ ही टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए और ये चैनल पर पहली बार विजिट चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली इसी तरह हमारे चैनल से मॉर्निंग में वीडियोज़ मिलती रहे और डेली आप वीडियोज़ ज़रूर देखा करें। ठीक है, तो चलिए कमेंट जरूर करिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके सपोर्ट करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखिए, आपको एग्जाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।